बड़े ही दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है कि महाराष्ट्र की मदर टेरेसा के रूप में फेमस पद्मश्री सिंधुताई सपकाल का मंगलवार रात पुणे में निधन हो गया। तिहत्तर वर्षीय सिंधुताई सेप्टिसीमिया से पीड़ित थी और पिछले डेढ़ महीने उनका इलाज पुणे के गैलेक्सी हॉस्पिटल में चल रहा था। पिछले साल उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। जानकारी के मुताबिक उन्होंने शाम साढ़े आठ बजे अंतिम सांस ली है। कल पुणे में पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। बेघर बच्चों की देखरेख करने वाली सिंधु ताई के लिए कहा जाता है कि इनके 1500 बच्चे, 150 से ज्यादा बहुएं और 300 से ज्यादा दामाद हैं। सिंधु ताई ने अपनी जिंदगी अनाथ बच्चों की सेवा में गुजार दी। उनका पेट भरने के लिए कभी ट्रेनों में भी भीख मांगी। पद्मश्री पुरस्कार मिलने पर सिंधु ताई ने कहा कि यह पुरस्कार मेरे सहयोगियों और मेरे बच्चों का है। उन्होंने लोगों से अनाथ बच्चों को अपनाने की अपील की। सिंधु ताई को अब तक 700 से ज्यादा सम्मान से नवाजा जा चुका है। उन्हें अब तक मिले सम्मान से जो भी रकम मिली वह भी उन्होंने बच्चों के पालन पोषण में खर्च कर दी। सिंधु ताई को डीवाई पाटिल इंस्टीट्यूट की तरफ से डॉक्टरेट की उपाधि भी दी गई है। सिंधु ताई के जीवन पर बनी एक मराठी फिल्म मी सिंधुताई सपकाल साल 2010 में रिलीज हुई थी और इसे चौवनवे लंदन फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया था।